दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। गर्मियों का सीजन आ चुका है और अभी 45 डिग्री तक का टेम्परेचर देखने को मिल रहा है। यदि आप भी वर्क फ्रॉम होम काम कर रहे हैं या फिर ऑफिस से काम करते हैं और आपका भी लैपटॉप काफी ज्यादा गर्म हो जाता है, तो इसके लिए आज हम आपको कुछ टिप्स बताएंगे जिसकी मदद से आपका लैपटॉप काफी हद तक कम गर्म होगा। लैपटॉप के गर्म होने के कई कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से आपको भविष्य में भी कई समस्याएं हो सकती हैं, जैसे ज्यादा गर्म होने के कारण लैपटॉप ब्लास्ट भी हो सकता है। तो आइए आज हम आपको कुछ टिप्स बताते हैं जिसकी मदद से आपका लैपटॉप कम गर्म होगा। वेंटिलेशन को करें साफ। आपको बता दें कि लैपटॉप के अंदर वेंटिलेशन को ध्यान में रखते हुए सीपीयू के फैंस होते हैं और उसमें समय के साथ साथ धीरे धीरे करके काफी सारी धूल जम जाती है। इस कारण लैपटॉप के अंदर वेंटिलेशन ठीक से हो नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से वो बहुत ज्यादा गर्म होने लगता है। इसलिए आपको लैपटॉप के अंदर जो धूल जम जाती है उसको समय समय के साथ साफ करना चाहिए। यदि आपको ज्यादा नॉलेज नहीं है तो किसी सर्विस सेंटर में जाकर अपने लैपटॉप को अच्छे से साफ करवा सकते हैं। जब फैन साफ हो जाएंगे तो सीपीयू का कूलिंग सिस्टम बेहतर काम करेगा और लैपटॉप हीट भी नहीं होगा। ओरिजिनल चार्जर का ही करें इस्तेमाल। लैपटॉप के गर्म होने में दूसरा सबसे बड़ा कारण डुप्लीकेट या थर्ड पार्टी चार्जर का इस्तेमाल करना है। कई बार क्या होता है कि हम किसी दूसरे का या खराब होने पर अलग कंपनी का चार्जर ले लेते हैं, जो कि हमारे लैपटॉप के लिए बहुत बुरा असर डालने वाला होता है और इससे चार्जिंग के दौरान लैपटॉप काफी ज्यादा गर्म होने लगता है। इसलिए ओरिजिनल चार्जर से ही लैपटॉप को चार्ज करें। दिन भर न करें चार्ज। अगर आपको भी अपने लैपटॉप को दिन भर फुल चार्ज रखने की आदत है तो इससे आपका लैपटॉप जल्द खराब होता है। दिन भर चार्जिंग पर रखने से लैपटॉप काफी ज्यादा गर्म हो जाता है और वो ओवरचार्ज होने लगता है। इसलिए चार्ज होने के बाद उसको प्लग से निकाल दें। दोस्तों, इस वीडियो के आखिर तक बने रहने के लिए शुक्रिया। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लिखे करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।